नमस्कार, दा टरम टूब में आपका स्वागत है, मैं हूँ पृती शर्मा बढ़ते तापमान की वज़े से मानो भारत जल रहा है दिन प्रति दिन बढ़ती गर्मी के चलते जहां एक तरफ एर कंडिशनर का देश में इस्तमाल बढ़ रहा है वहीं दूसरी तरफ इससे निकलने वाली ग्रीन हाउस गैस के बढ़ने से ग्लोबल बॉमिंग का खत्रा अनियंतरत रूप से बढ़ता ही जा रहा है साल 1902 में विल्लिस कैरियर ने बर्फ और पंखों का इस्तमाल कर एसी का विशकार किया था लेकिन तब से अब तक टेकनोलोजी में बहुत लंबा सफर तेय कर लिया है भारत में एक प्रसिद एयर कंडिशनर कंपनी के मताबिक वर्ष 2016 में देश में लगबक 5 मिलियन एयर कंडिशनर बेचे गए थे जो देश में 35 मिलियन यूनिट्स बिजली की खपत के जिम्मेदार है अब हम उस इस्तिती में नहीं हैं जब हमें इससे निकलने वाली हानी कारक ग्रीन हाउस गेसों पर बस बहस भर करनी है बलकि अब हमें किसी भी तरह परियावरण को बचाना है एर कंडिशनर का उपयोग ग्लोबल वामिंग के लिए हम सब को जिम्मेदार बनाता है इसमें एर कंडिशनर का इस्तिमाल करने वाले निर्माता और सरकार भी शामिल है बिजली मंत्राले के कम बिजली खपत के अभियान के तहत एक प्रस्ताव रखा है इस प्रस्ताव में सभी एर कंडिशनर बनाने वाली कंपनियों को नियूनितम तापमान केवल 24 डिग्री सेल्सिस रखने के निर्देश दिये जाएंगे अगले चे महीनों में एक जागरुकता अभियान के बाद और लोगों की प्रतिकिरिये जानने के लिए एक सर्वेक्षड के बाद मंत्राले इस प्रस्ताव को पारित करने पर विचार करेगा बिजली मंत्राले के मताविक इस से अकेले एक वर्स में 20 अरफ यूनिट बिजली बचाने में मदद मिलेगी बिजली की खपत में बचत और ग्रीन हाउस गयसों को कम करने के लिए सरकार को और भी कुछ पहलों पर काम करना चाहिए इसके लिए कुछ सुझाब है वाईउ अनुकूलन या एर कंडिशनिंग और वाईउ प्रसार या एर सर्कुलेशन दो अलग अलग चीज़े हैं कुछलता से चलाने में मदद मिलेगी क्योंकि आप ज्यादा ताफमान सैटिंग में भी ठंडक महसूस करेंगी उधारण के लिए पंके के साथ 27 डिग्री सेल्सिस की ताफमान सैटिंग 22 डिग्री सेल्सियस की तरह महसूस होगी यह अपने आपी बिजली की खपत को कम कर द साथ साथ ध्यान रखें एर इंटेक फिल्टर के अंदर की धूल अच्छे से साफ की जाए इससे एसी की कुशलता बढ़ने के साथ साथ बिजली की खपत भी कम होगी एर कंडिशनर कंप्रेसर के सेचुरेशन इसतर की निग्रानी रखने और उसे अनकूल रखने के लिए बाजार से आप फिटिंग करवा सकते हैं यह एसी के मौझूदा तापमा नेंत्र तंत्र के पूरक के रूप में कारे करता है इससे आप 20 परसंट तक बिजली का बचत कर सकते हैं एर कंडिशनर की बिजली की खपत को मापे निग्रानी रखें और प्रबंदित करें एक साधारार मीटर का उपयोग करके एर कंडिशनर की बिजली की खपत की निगरानी करके आपको एर कंडिशनर द्वारा वास्तम में कितनी बिजली का उपवोग हो रहा है उसकी जानकारी मिलेगी घर के लिए एकट्टे मासिक बिलों की बजाए अलग-अलग बिल में खपत को देखते हुए आपको इस बात का एसास होगा कि AC को ठीक से ना चलाए जाने से कितनी बिजली लग रही है इससे घर में सभी इसकी ओर ज्यादा ध्यान देंगे एर कंडिशन के निर्माता और डीलर ग्राकों के बीच बैतर कूलिंग और कुशल उपयोग के लिए एर कंडिशनर के साथ एक पंखे के उपयोग का प्रचार कर सकते हैं निर्माता एयर कंडिशनर के साथ बैतर बिजली की गुड़वत्ता सुनश्चित करने के लिए एयर कंडिशनर के साथ एक स्टेबलाइजर और एक मीटर भी पैकेज में दे सकते हैं यदि आपको लगता है कि इन सबी बातों पर अमल करके हम बिजली बचा सकते हैं और यदि आपके पास भी कोई उपाए है जो बिजली बचाने में सहायक है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में साजह कर सकते हैं अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें और बैल आइकन दबाएं वीडियो फेस्बूक पर देख रहे हैं तो फेस्बूक पेज को लाइक करें धन्यवाद